हेलो फ्रेंड्स, मैं Sanjay Kumar E S P channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम मध्यकालीन भारतीय इतिहास के अंतर्गत अमीर खुसरो के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। तो आइए अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं। अमीर खुसरो कौन था? अमीर खुसरो का पूरा नाम। अमीर खुसरो का पूरा नाम अबुल हसन यमीनुद्दीन अमीर खुसरो था। मध्य एशिया की लाचन जाति के तुर्क सैफुद्दीन के पुत्र अमीर खुसरो का जन्म सन बारह सौ तिरपन ईस्वी में उत्तर प्रदेश के एटा जिले के पटियाली कस्बे में हुआ था। लाचन जाति के तुर्क चंगेज खां के आक्रमणों से पीड़ित होकर बलबन के राज्यकाल में शरणार्थी के रूप में भारत में आ बसे थे। खुसरो की मां बलबन के युद्ध मंत्री इमादुल मुल्क की पुत्री तथा एक भारतीय मुसलमान महिला थी। सात वर्ष की अवस्था में खुसरो के पिता का देहांत हो गया। किशोरावस्था में उन्होंने कविता लिखना प्रारंभ किया और बीस वर्ष के होते होते वे कवि के रूप में प्रसिद्ध हो गए। खुसरो ने अपना सारा जीवन राजाश्रय में ही बिताया। राज दरबार में रहते हुए भी खुसरो हमेशा कवि, कलाकार, संगीतज्ञ और सैनिक ही बने रहे। अमीर खुसरो का देहांत दिल्ली में तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में हुआ था और इनके दफनाने की जगह है दिल्ली में हजरत निजामुद्दीन दरगाह। अमीर खुसरो एक महान कवि, शायर, गायक एवं संगीतकार भी थे। अमीर खुसरो के एक अन्य नाम से भी जाना जाता है तूती ए हिंद। इनके गुरु का नाम निजामुद्दीन औलिया था और उन्हीं के द्वारा अमीर खुसरो को तुर्कल्लाह की उपाधि प्रदान की गई थी। अमीर खुसरो कुल मिला के तीन भाई थे, जिनमें से अमीर खुसरो सबसे बड़े थे। जब ये मात्र चार वर्ष के थे तभी वे दिल्ली आ गए। आठ वर्ष की उम्र में वे प्रसिद्ध सूफी हजरत निजामुद्दीन औलिया के शिष्य बन गए। सोलह से सत्रह साल की उम्र में वे अमीरों के घर शायरी पढ़ने लगे थे। एक बार दिल्ली के एक मुशायरे में बलबन के भतीजे सुल्तान मोहम्मद को खुसरो की शायरी बहुत पसंद आई और वे इन्हें अपने साथ मुल्तान, जो आज आधुनिक पाकिस्तान के पंजाब प्रांत है, ले गया। सुल्तान मोहम्मद खुद भी एक अच्छा शायर था। उसने अमीर खुसरो को एक अच्छा ओहदा यानी कि एक पद दिया और इनसे मसनवी भी लिखवाई।
चार साल तक मुल्तान में उनका ज़िंदगी बहुत ऐशो आराम से गुजरी। इसी समय मंगोलों का एक खेमा पंजाब पर आक्रमण कर कर रहा था। इनको कैद कर हेरात ले जाया गया। किनको? अमीर खुसरो को। मंगोलों ने सुल्तान मोहम्मद का सर कलम कर दिया था। दो साल के बाद इनकी सैनिक आकांक्षा की कमी को देखकर और शायरी का अंदाज देखकर छोड़ दिया गया। फिर यूँ पटियाली पहुँचे और फिर दिल्ली आए। बलबन को सारा किस्सा सुनाया। बलबन भी बीमार पड़ गया और फिर मर गया। फिर कैकुबाद के दरबार में भी वे रहे। वो भी इनकी शायरी से बहुत प्रसन्न रहा और इन्हें मुलुक सुअरा यानी कि राष्ट्र कवि घोषित किया। जलालुद्दीन खिलजी इसी वक्त दिल्ली पर आक्रमण कर सत्ता पर काबिज हुआ। उसने भी इनको स्थायी स्थान दिया। जब खिलजी के भतीजे और दामाद अलाउद्दीन खिलजी ने सत्तर वर्षीय जलालुद्दीन खिलजी का कत्ल कर सत्ता हथियाई तो भी वो अमीर खुसरो को दरबार में रखा। अमीर खुसरो चौदहवीं सदी के लगभग दिल्ली के निकट रहने वाले एक प्रमुख कवि, शायर, गायक एवं संगीतकार थे। उनका परिवार कई पीढ़ियों से राज दरबार से संबंधित था। स्वयं अमीर खुसरो ने आठ सुल्तानों का शासन देखा था। इन आठ सुल्तानों के नाम इस प्रकार हैं। इसमें बलबन का सबसे बड़ा पुत्र मुहम्मद, कैकुबाद, क्यूमर्स, अलाउद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी, मुबारक खिलजी, सुखरव शाह, गयासुद्दीन खिलजी, गयासुद्दीन सॉरी गयासुद्दीन तुगलक थे। अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिण अभियान के समय उसके साथ गया था। वह प्रसिद्ध सूफी संत निजामुद्दीन औलिया का शिष्य भी था। अमीर खुसरो प्रथम मुस्लिम कवि था जिसने हिंदी शब्दों का खुलकर प्रयोग किया है। वह पहले व्यक्ति थे जिन्होंने हिंदी, हिंदवी और फारसी में एक साथ लिखा। अमीर खुसरो को खड़ी बोली के आविष्कार का श्रेय भी दिया जाता है। वे अपने पहेलियों और मुकरियों के लिए भी जाने जाते हैं, जिसमें उन्होंने ठेठ खड़ी बोली का प्रयोग भी किया है। सबसे पहले उन्हीं ने अपनी भाषा के लिए हिंदवी का उल्लेख किया था एवं फारसी कविता का भारतीयकरण करने वाला प्रथम कवि अमीर खुसरो था।
अमीर खुसरो भारत देश की तुलना स्वर्ग के उद्यानों स्वर्ग के उद्यानों से करता है। वह कहता है कि मैं भारतीय तुर्क हूँ और तुम्हें हिंदवी में उत्तर दे सकता हूँ। अरबी की बात करने के लिए मेरे पास मिस्री शक्कर नहीं है। अमीर खुसरो को दिल्ली सल्तनत का आश्रय मिला हुआ था एवं इनके द्वारा लिखी गई ग्रंथों की सूची लंबी है, जिनका इतिहास स्रोत के रूप में महत्व है। अमीर खुसरो को हिंदी का तोता भी कहा जाता है। भारतीय और पर्शियन यानी ईरानी रागों का सुंदर मिश्रण किया और एक नवीन राग शैली ईमान, जिल्फ, साजगरी आदि को जन्म दिया। भारतीय गायन में कव्वाली, भारतीय गायन में कव्वाली और सितार को इन्हीं का देन माना जाता है। इन्होंने गीत के तर्ज पर फारसी में और अरबी गज़ल के शब्दों को मिलाकर कई पहेलियों और दोहे भी लिखे हैं। अमीर खुसरो ने अनेक काव्यात्मक शैलियों में हिंदी का प्रयोग किया और फारसी की एक नई शैली बनाई जो सबक ए हिंदी या हिंदुस्तानी की शैली के नाम से प्रसिद्ध हुई। भारत के तत्कालीन समाज पर दृष्टि डालते हुए सल्तनत काल में गरीब व असहाय किसानों के बारे में अमीर खुसरो ने लिखा है। क्या लिखा है? राजकीय मुकुट पर, राजकीय मुकुट पर प्रत्येक मोती गरीब किसान की अश्रुपूरित आंखों से गिरी हुई रक्त की घनीभूत बूंद है। कभी-कभी यह कोटेशन ही एग्जाम में डाल के पूछ लेता है कि ये, ये इसको किसने कहा। आइए अब बात कर लेते हैं अमीर खुसरो की प्रसिद्ध रचनाएं कौन-कौन सी हैं। किरान उस सदायन, मिफ्ताह उल फुतुह, खजायन उल फुतुह, तुगलकनामा, एजाज ए सुखरवी, नूह सिपिहर और आशिका इनकी महत्वपूर्ण प्रसिद्ध रचनाएं हैं। आइए अब बात कर लेते हैं इनकी जो प्रसिद्ध रचनाएं हैं उनको कैसे याद किया जाए। उसको याद करने के लिए हम एक ज़बरदस्त ट्रिक लेकर आए हैं। आशा करता हूं कि आप लोगों को अच्छा लगेगा और याद होने में मदद भी करेगी ये ट्रिक।
एक कहानी टाइप की है। एक गरीब व्यक्ति था, उसने किराना की दुकान खोली। किसने किराना की दुकान खोली? एक गरीब व्यक्ति ने, जिससे उसका खजाना बढ़ने लगा। पैसा आते ही उसे आशिक बनते बनने की सूझी। उसकी प्रेमिका ने कहा, पहले सिपाही बन जाओ तभी हमें सुख दे पाओगे। लेकिन उनके बीच हर सप्ताह तू गलत तू गलत होने लगा। दोस्तों एक बार फिर से मैं ट्रिक को दोहराता हूँ। एक गरीब व्यक्ति था, उसने किराना की दुकान खोली, जिससे उसका खजाना बढ़ने लगा। पैसा आते ही उसे आशिक बनने की सूझी। उसकी प्रेमिका ने कहा, पहले सिपाही तो बन जाओ तभी हमें सुख दे पाओगे। लेकिन क्या उनके बीच हर सप्ताह तू गलत तू गलत होने लगा। आइए इसका थोड़ा विस्तार से बताते हैं। यहाँ किराना का अर्थ है किरान उस सदायन, यह अमीर खुसरो की प्रसिद्ध रचना है। दूसरा है यहाँ खजाना, खजाना का अर्थ है खजायन उल फुतुह। यहाँ तीसरा आता है आशिक, आशिक का अर्थ है आशिका, जो अमीर खुसरो की प्रसिद्ध रचना है। और चौथा है सिपाही, सिपाही का अर्थ है नूह, नूह सिपिहर। और यहाँ सुख, सुख का अर्थ है एजाज ए सुख रवि। और सप्ताह, सप्ताह को ऐसे याद करिए, सप्ताह का मतलब है मिफ्ताह उल फुतूह। जैसे सप्ताह आ रहा वैसे मिफ्ताह आ रहा है, सप्ताह मिफ्ताह उल फुतूह। और एक अन्य रचना है तुगलक नामा, जैसे तू गलत तू गलत तो तू गलत से तुगलक नामा। आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये ट्रिक बहुत अच्छी लगी होगी और याद करने में भी आप लोगों को सहूलियत महसूस कर हो रही होगी। आज इस, आज के इस चैप्टर से मैं क्वेश्चन भी लेकर आया हूँ। इस क्वेश्चन का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में अवश्य करें। पहला क्वेश्चन है, अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? दूसरा क्वेश्चन है, अमीर खुसरो किसका शिष्य था? तीसरा क्वेश्चन है, अमीर खुसरो का अन्य नाम क्या था? चौथा क्वेश्चन है, खड़ी बोली का आविष्कारक कौन था? पांचवा क्वेश्चन है, आशिका किसकी प्रसिद्ध रचना है? आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। हम अगले दिन लेकर आएंगे जियाउद्दीन बर्नी के बारे में डिटेल से। यह भी एक मध्यकालीन कालीन भारतीय इतिहास के एक प्रसिद्ध इतिहासकार रहे हैं जियाउद्दीन बर्नी। आशा करता हूं कि आप सभी को आज का वीडियो अवश्य पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट अवश्य करें कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी। दोस्तों, यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जुड़कर पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। मेरे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. नमस्कार।